दोस्तों, हमारे देश के बड़े शहरों में metro का चलन काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और इसीलिए ज़्यादातर लोग metro में नौकरी करना चाहते हैं। तो metro में नौकरी कैसे मिलती है, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि metro क्या होता है और metro me job kaise paye. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग कौन सी सिटी में रहते हो और क्या वहाँ पर metro सुविधा अवेलेबल है या नहीं है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya dot com तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो अब जान लेते हैं कि metro क्या होता है। तो दोस्तों, metro का पूरा नाम मास रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है। metro इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली फास्ट ट्रेन होती है जो कि दूसरी ट्रेन से ज़्यादा तेज़ गति से चलती है। इसके अलावा metro ट्रेन कोई भी प्रदूषण नहीं करती है, जिससे पर्यावरण को कोई भी नुकसान नहीं होता है। आप लोगों को बता दूं कि metro ट्रेन में कोई भी गियर नहीं होता है और यह फिक्स टाइम पर एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन का सफ़र आराम से तय कर लेती है। हमारे भारत देश के बड़े शहर जैसे कि दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और जयपुर जैसे बड़े शहरों में metro ट्रेन चलती है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि metro क्या होता है। अब बात करते हैं कि metro me job kaise paye. तो दोस्तों, metro में जॉब पाने के लिए आपको metro के द्वारा निकाली जाने वाली वैकेंसी के ऊपर ध्यान देना होता है। समय समय पर metro में जॉब की वैकेंसी निकाली जाती है। इसके बारे में आप इंटरनेट और रोजगार समाचार पत्रों में पढ़ सकते हो। metro में अलग-अलग कामों जैसे कि टेक्निकल, मैकेनिकल, जूनियर और सीनियर की भर्ती निकाली जाती है। तो आपको उनकी भर्ती कब आ रही है इस बात का ध्यान रखना है, जो कि आप रोजगार समाचार पत्रों और इंटरनेट की मदद से रख सकते हो। और भर्ती आ जाने के बाद उनकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर आपको जॉब के लिए अप्लाई कर देना है। उसके बाद आपकी एग्जाम होती है और एग्जाम पास करने के बाद आपको metro में जॉब मिल सकती है। तो इस तरह से आप metro में जॉब पा सकते हो। तो ज़्यादातर लोगों के द्वारा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन्हीं के कुछ सवाल जवाब मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो जिसमें से पहला सवाल है कि metro ट्रेन कहाँ चलती है। तो metro train दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और जयपुर जैसे देश के बड़े शहरों में चलती है। अब जानते हैं कि metro ka full form kya होता है। तो metro ka full form होता है मास रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ये इसका फुल फॉर्म है। और अब जानते हैं कि metro में naukari kaise milti hai. तो metro में नौकरी पाने के लिए आपको उसकी वैकेंसी का इंतजार करना पड़ता है और वैकेंसी आने पर उसमें अप्लाई करके एग्जाम देना होता है। फिर एग्जाम पास करने के बाद आपको metro में नौकरी मिलती है। और अब हम बात करेंगे कि metro जॉब वैकेंसी कब आती है। तो सरकार के द्वारा समय-समय पर metro की वैकेंसी निकाली जाती है, जिसके बारे में आपको इंटरनेट और रोजगार समाचार पत्रों की मदद से पता चल जाता है कि metro जॉब की वैकेंसी आई है या नहीं। और अब बात करते हैं कि metro ट्रेन सरकारी है या प्राइवेट, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों इसमें कंफ्यूजन होता है। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि metro ट्रेन सरकारी है और इसका सारा कार्य सरकार के द्वारा ही किया जाता है। metro में सैलरी कितनी होती है ये भी काफ़ी लोगों का सवाल होता है। तो metro के अलग-अलग जॉब के हिसाब से लोगों की सैलरी अलग-अलग हो सकती है। फिर भी मैं आपको बता दूं कि metro में शुरुआती सैलरी बीस हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख रुपये महीने तक की हो सकती है।
अब जानते हैं कि metro का मालिक कौन है। तो मैं भारत देश में metro का मालिक भारत सरकार है, यानी कि भारत देश में जितनी भी metro ट्रेन चल रही है उसका सबका मालिक भारत सरकार है। अब जानते हैं कि भारत में पहली metro ट्रेन कब से शुरू हुई थी। तो भारत में पहली metro ट्रेन सन उन्नीस सौ चौरासी में कोलकाता में शुरू की गई थी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि metro क्या होता है और metro में नौकरी कैसे मिलती है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।